बलिया कार्तिक पुर्णिमा के दिन गंगा स्नान का विशेश महत्व है आज के दिन आसपास के गाओं जिले से लोग स्नान करने आते हैं गंगा किनारे आए हुए भक्तों के लिए मनुरंजिन का कारेकरम पूरी राथ चलता रहता है ऐसा माना जाता है कि इस दिन इस्नान करने से विक्ति के सारे पाप धुल जाते हैं इस दिन चंद्रमा को अर्ग देने से पुन्य की प्राप्ति होती है कार्तिक माह में किये गए इस्नान का फल एक हजार बार किये गए गंगा इस्नान के शमान हो सौ बार माघ्र स्नान के समान वैशाख मा में नर्मदा नदी पर करोड़ों बार स्नान करने के बाराबर माना जाता है जो फल कुम में प्रियाग में स्नान करने पर मिलता है वही फल कार्तिक मा में पलियाय के पवित्र नदी के टट पर स्नान करने पर मिलता है कार्तिक पुर्णिमा के दिन सुरियोदे से पहले स्नान करने से विशेश पुर्णिय के प्राप्ति होती है सुरियोदे हने के पश्चात स्नान का महत्व कम हो जाता है कार्तिक पुर्णिमा स्नान के साथ साथ ही एतिहासिक ददरी मेला का आगाज हो जाता है बलिया में कार्तिक पुर्णिमा के स्नान का विशेश वो महत्व है स्नान के बाद इस नानार्थी बलिया शहर हिस्तित महर्शी भिर्गु एव बालेश्वर नात मंदिर का दर्शिन करते है कार्थिक पुर्णिमा से ही बलियात एतिहासिक दद्री मेला की शुरात हो जाती है।